दुनिया में एक ऐसी नदी है जिसका उबलता है पानी। इस उबलती नदी का क्या है राज? क्यों बनी है यह साइंस के लिए पहेली? Nature ने अपने अंदर कई ऐसी चीजें छिपा रखी हैं जिसके बारे में आज तक पता नहीं चल पाया है। साइंस ने भले ही कितनी भी तरक्की क्यों न कर ली हो, Nature के कुछ राज का फाश वो आज तक नहीं कर पाया है। उबलती नदी उनमें से ही एक है। इस नदी ने अपने अंदर कई राज छिपा रखे हैं जिसके बारे में जानने की कोशिश तो खूब हुई, लेकिन क्या इंसान इसका राज खोल पाया? आखिर क्या है उबलती नदी? नाम से तो यही जाहिर होता है कि एक नदी है जिसका पानी उबलता होगा। बिल्कुल सही बात है, ये एक उबलती नदी है जिसका पानी हमेशा उबलता रहता है। लेकिन ऐसा क्यों है? इस नदी का वजूद कब सामने आया? ये कहाँ पाया जाता है और इसका पानी उबलता क्यों है? इन सभी सारे सवालों का जवाब हम इस वीडियो में तलाशेंगे। अगर आप भी उबलती नदी के बारे में सब कुछ जानना चाहते हैं तो इस वीडियो के साथ बने रहिए। उबलती नदी का वजूद। किसी भी चीज़ को जब जानने की कोशिश की जाती है तब सबसे पहला सवाल यही सामने आता है कि इसका वजूद कहाँ है। अमेजन के बारे में तो सुना होगा ना? ना, हम ऑनलाइन प्रोडक्ट बेचने वाली कंपनी अमेजन की बात नहीं कर रहे हैं, हम तो अमेजन के जंगलों के बारे में बात कर रहे हैं। इस जंगल ने अपने भीतर कई राज छिपा रखे हैं, उनमें से ही एक है उबलती नदी यानी boiling river. ये नदी अमेजन के जंगलों में पाई जाती है। इस जंगल का वो हिस्सा जो पेरू से लगा हुआ है वहीं इस नदी का वजूद है। जैसा कि हमने बताया, इस नदी का पानी हमेशा उबलता ही रहता है, इसलिए इसे boiling river भी कहते हैं। लेकिन इसका वैज्ञानिक नाम थर्मल रिवर है। ये पूरी दुनिया में थर्मल रिवर के नाम से ही फेमस है। हालांकि इन जंगलों में रहने वाले आदिवासियों ने इसका नाम ला बोम्बा रखा है। जंगल के कुछ कबीले के लोग इसे मयानतुयाकू भी कहते हैं। वहीं प्राचीन काल में इस नदी का नाम शनय टिम्पशिका था। उबलती नदी की खोज। इंसानों ने समय समय पर दुनिया में छुपी कई चीज़ों की खोज की है। उबलती नदी की भी खोज की गई थी। 2011 में भूवैज्ञानिक आंद्रे रूजो ने इसकी खोज की थी। इसके पीछे भी एक कहानी है। दरअसल रूजो बचपन से ही अपने दादाजी से इस नदी की कहानियां सुनते आ रहे थे। रूजो के लिए ये बात काफ़ी रोचक थी कि अमेजन के जंगलों में एक ऐसी नदी है जिसका पानी हमेशा उबलता रहता है। समय के साथ रूजो बड़े हुए और भूवैज्ञानिक बने, जिसके बाद उन्होंने ये फैसला किया कि वो खुद अमेजन के जंगलों में जाएंगे, जहां वो boiling river को खोजेंगे। उन्होंने इस तरफ प्रयास किया और 2011 में उन्हें सफलता मिली, जिसके बाद से दुनिया को इस नदी के बारे में पता चला।
उबलते पानी का क्या है राज? अब यहाँ सवाल ये उठता है कि आखिर इस नदी का पानी हमेशा उबलता कैसे रहता है? प्राचीन काल में तो ये माना जाता है कि सूरज की गर्मी से इस नदी का पानी उबलता रहता है, लेकिन यहाँ एक और सवाल था कि दूसरी नदियों का पानी सूरज की गर्मी से क्यों नहीं उबलता है? बाद में ये अंदाज़ा लगाया जाने लगा कि इस नदी का पानी ज्वालामुखी की गर्मी से उबलता होगा। लेकिन ये बात भी तब खारिज हो गई जब ये मालूम चला कि इस नदी से जो सबसे नज़दीक ज्वालामुखी है उसकी दूरी 700 किलोमीटर है। जाहिर है ज्वालामुखी वाली बात भी सही नहीं निकली। प्राचीन काल तो छोड़िए, 2011 में दुनिया में वजूद में आने के बाद से अभी तक इस बात का पता नहीं लगाया जा सका है कि इस नदी का पानी क्यों उबलता है। हालांकि boiling river के उबलते पानी के राज के जानने के लिए कई प्रयास किए जा रहे हैं, कई प्रोजेक्ट चलाए भी गए हैं, लेकिन ये राज अभी राज ही है। इस खबर में बस इतना ही। बाकी अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए वन इंडिया के साथ।